नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News, मैं हूं आपके साथ मनु पांडे। इस वक्त शाम के पाँच बज चुके हैं और हाजिर हैं हम इस वक्त की आज की पांच बड़ी खबरों को लेकर, जिन पर आज विस्तार से चर्चा करेंगे। हमारी Nation News की टीम हमारे साथ मौजूद है। तो सबसे पहले बात करेंगे आज के बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर। आज बिहार में इकहत्तर सीटों पर विधानसभा चुनाव जारी है, तो इस वक्त क्या रिपोर्ट है, चुनाव का माहौल कैसा रहा दिन भर में, आ, क्या अपडेट है, इसके लिए हम जानना चाहेंगे। चलेंगे ऋतिक के पास।
हाँ देखिए, आज मनु जी सबसे बड़ी बात तो ये है कि आज वो दिन आ गया है जहाँ पर विधानसभा चुनाव के पहले चरण का मतदान हुआ है और अब अंतिम दौर में है। और लेकिन अब तक अगर हम देखें तो जिस तरीके से चुनाव हुआ है, सबसे बड़ी बात तो ये है कि इस बार तकरीबन पहले चरण में दो करोड़ चौदह लाख चौरासी हज़ार सात सौ सत्तासी मतदाताओं ने अपने मत का प्रयोग किया है और ये खुद में एक ऐतिहासिक चुनाव है क्योंकि ये तो कोविड काल में चल रहा है और कोरोना काल में चल रहा है। लेकिन जिस तरीके से मतगणना स्थल पर कोविड के प्रोटोकॉल्स को देखते हुए जिस तरीके से मतदान भी कराया गया है वो वाकई बेहद काबिल तारीफ़ वाली बात है। साथ ही साथ जिस तरीके से अब लोगों ने अपने मत का प्रयोग किया है, अब तो ये देखिए पब्लिक पे ही पूरा डिपेंड करता है कि आखिर सरकार वो चुन किसको चुनेगी, क्योंकि 10 नवंबर को वही जानती है।
जी जी बिल्कुल, क्या लग रहा है कि आ, किसका किसका बहुमत है, किस पे भारी पड़ी है जनता, किस सबसे ज्यादा जनता का रुझान किसके तरफ है?
हाँ देखिए, अभी अभी तक अगर अभी तक अभी तक अगर हम आपको अनुमान लगाएं, हमारे पास जो रिपोर्ट्स आए हैं, लेकिन अनुमान उसमें यही लगाया जा रहा है कि अभी राजद, राष्ट्रीय जनता दल जिस तरीके से आगे पहले चरण में बढ़ रही है, जो वो पार्टी बढ़ रही है, वो थोड़ा सामने आया है, क्योंकि जदयू जो है, जो nitish kumar की पार्टी है, वो थोड़ा भी बैकफुट पे चल रही है। बीजेपी भी ठीक ठाक चल रही है, कांग्रेस को भी चार सीटें मिली हैं, लेकिन जिस तरीके से राजद पहले चरण में आगे बढ़ा है ये देखने वाली बात है, क्योंकि जिस तरीके से tejashwi yadav, नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav ने बिहार के कोने कोने में जाकर जनसभाओं को संबोधित किया था, जिस तरीके से उन्होंने अपने मैनिफेस्टो में जो बातें रखी, उन्होंने कहा था कि अगर बीजेपी 19 लाख नौकरियां देंगी तो हम 10 लाख नौकरी देंगे और सरकारी नौकरी पक्की देंगे। जनता को ये चीज़ का शायद लगता है जनता को वो बात अच्छी लग गई हो और इसलिए शायद राजद को वोट भी दिया हो। अब तक के जो हमारे सामने आंकड़े आ रहे हैं, अनुमान तो यही लग रहा है कि राजद आगे बढ़ रहा है और जिस तरीके से एनडीए को, एनडीए थोड़ा अभी पीछे चल रही है, बीजेपी आगे बढ़ रही है, जदयू थोड़ा पीछे चल रही है। लेकिन अब तो अभी दो चरण के मतदान बाकी है मनु जी, अब तो ये दो चरण के जो मतदान होंगे तीन और सात को, अब तो टोटल जो फाइनल रिजल्ट होगा अब तो ये दस को पता चले जाएगा। लेकिन फिलहाल के लिए जिस तरीके से राजद आगे बढ़ रही है ये देखने वाली बात है। मुझे लगता है कि जिस तरीके से tejashwi yadav ने जनसभाओं को संबोधित किया है उसका एक फ़ायदा पड़ा है अभी के फिलहाल के अभी के रिजल्ट्स में।
जी बिल्कुल, आ, तो कयास यही लगाए जा रहे हैं कि राजद भारी पड़ रही है। जिस तरह से tejashwi yadav ने जनसभाओं में रोजगार को लेकर घोषणा किया है, घोषणा चुनावी वादे किए हैं कि वो जनता को, वो युवाओं को 10 लाख रोजगार देंगे, तो शायद इस वजह से भी जो आज का चुनावी माहौल है, जो आज के चुनाव में कयास लगाए जा रहे हैं कि राजद इस चीज़ को लेकर आगे है। तो एक तरफ अगर देखा जाए, tejashwi yadav ने 10 लाख युवाओं को रोज़गार देने का वादा किया है, दूसरी तरफ बीजेपी ने भी 19 लाख रोज़गार देने का वादा किया है। वहीं अगर रालोसपा की बात करें तो उधर से भी 50 लाख रोज़गार देने की बात कही गई है। तो क्या लगता है इसके पहले इस बीच में शिक्षा और स्वास्थ्य का जो बुनियादी मुद्दा है वो कहीं छुप सा गया है, इसके लिए इस पे ज़्यादा विस्तार से चर्चा करने के लिए हम चलेंगे अपने सीनियर जर्नलिस्ट विष्णु स्वरूप के पास।
सही कहा मनु आपने, हम लोग वस्तुतः अपने मुद्दे से अब भटक चुके हैं। सिर्फ अगर बेरोजगारी की बात होती तो 2.5% हम लोग नेशनल जो एक लेवल है उससे ज़्यादा बिहार में बेरोजगारी को देखते हैं, तो ये एक पॉइंट हो सकता है कि हम रोजगार देंगे। लेकिन तेजस्वी का 10 और उसके विरोध में 19 और फिर 50 के आसपास जो घोषणाएं हो रही है, तो ये सिर्फ घोषणाओं का ही बाजार है। बेरोजगारी ऐसी बड़ी मुद्दा के रूप में अब तक नहीं थी सामने में, लेकिन मुद्दा जो होना चाहिए था, मुद्दा जो लोग भूल गए या वोटर क्या सोच रहे हैं ये तो वोटर ही समझ सकते हैं। मुद्दा कोरोना काल में मजदूरों के पलायन का था, क्या हुआ उसका कोई नहीं जानते। स्वास्थ्य जो एक मुद्दा था अभी कोरोना के इस समय में, वह कोरोना के समय में उसे भी लोग भूल रहे हैं, क्योंकि हमारे पास इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, हमारे पास डॉक्टरों की कमी थी, इस पे कोई सवाल नहीं उठ रहा है। लेकिन हम क्या कर रहे हैं, काबा और कीबा में बिल्कुल उलझे हुए हैं कि बिहार में काबा और बिहार में की है। तो ऐसे में इस परिस्थिति में ये सवाल है, ये चुनौती वोटरों के लिए भी होना चाहिए कि वो किन मुद्दों पर विकास की बात कर रहे हैं, बेरोजगारी की बात कर रहे हैं या सिर्फ जुमलेबाजी की बात कर रहे हैं, किन मुद्दों पर उनका ट्रेंड, उनका झुकाव किधर जाता है। वैसे यह प्रथम चरण का चुनाव है, इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो सुनने में आ रही है। लोजपा की दखलंदाजी, लोजपा ने जिस तरह से इसमें वोट कटवा की भूमिका निभाई है, इससे पूरा का पूरा ट्रेंड शायद बदल जाए। इसलिए प्रमुख मुद्दे जो होने थे उसको हम लोग भूल गए। शिक्षा, स्वास्थ्य और अभी कुछ दिन पहले बाढ़ जैसी आपदा भी आई थी, ये चीज़ हम लोग भूल चुके हैं। और बेरोजगारी एक मुद्दा बन के रह गया है कि हम इतने रोजगार देंगे, हम इतने रोजगार देंगे, लेकिन इस रोजगार का रोड मैप क्या है ये किसी ने नहीं कहा। बस यह कहते हैं कि हमारे पास अस्सी हज़ार करोड़ रुपए हैं, इसके आधार पर हम रोजगार देंगे। लेकिन ऐसा क्या है, अगर वो पैसा था अब है तो उन पैसे का उपयोग बिहार में अब तक क्यों नहीं हुआ, ये नहीं बता रहे हैं। लेकिन सिर्फ रोजगार देंगे और ये इसी बात पे वोटरों को लुभाने की सारी कवायद है।
जी बिल्कुल, जिस तरह से tejashwi yadav ने युवाओं को 10 लाख रोजगार देने का वादा किया है, इस पर तो विपक्ष ने भी तंज कसते हुए यहाँ तक कह दिया है कि तेजस्वी जी इतना पैसा लाएंगे कहाँ से, जिस तरह से वो वायदे कर रहे हैं वो इसके लिए इतना पैसा कहाँ से लाएंगे। आज पीएम narendra modi ने जो 3 जगह जनसभाएं की हैं, दरभंगा, मुजफ्फरपुर और पटना में, तो वहाँ पे उन्होंने मुजफ्फरपुर और दरभंगा में जो जिस तरह से बातें कही, उन्होंने सीधे सीधे लालू के, लालू राबड़ी के जो शासनकाल पर निशाना साधते हुए उन पर तंज कसा, उनके जो राज को जंगल राज करार दिया। यहाँ तक उन्होंने तेजस्वी को भी जंगल राज का युवराज कह डाला। उन्होंने यहाँ तक कह दिया कि तेजस्वी जी जिस तरह से रोजगार देने की बात कर रहे हैं तो उनके शासन, शासनकाल में यहाँ सरकारी नौकरियाँ तो क्या, प्राइवेट नौकरियों के भी लाले पड़ जाएंगे। आगे हम बात करेंगे आज प्लूरल्स पार्टी की जो प्रमुख हैं यानी पुष्पम प्रिया चौधरी, उनके साथ आज उनको गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इस बारे में क्या कुछ जानकारी है, क्या कुछ अपडेट है, वो हम जानना चाहेंगे हमारी सहयोगी खुशबू से।
जी मनु, मैं आपको बता दूं कि जिस तरीके से अभी बिहार विधानसभा चुनाव का जो पहले चरण का मतदान है वो जारी है। आपको बता दें कि बिहार में 16 जिलों के 71 विधानसभा सीटों पर चुनाव होना है, लेकिन इस बीच मंगलवार की शाम को पुष्पम प्रिया चौधरी को पटना पुलिस ने हिरासत में ले लिया। आपको बता दें कि इनकम टैक्स गोलंबर के पास पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया। पुलिस का कहना है कि पुष्पम प्रिया चौधरी जो है बिना परमिशन के ज़बरदस्ती प्रतिबंधित क्षेत्र में घुस रही थी, जिसके वजह से उन्हें मजबूरन ये कदम उठाना पड़ा और उन्हें हिरासत में लेना पड़ा। वहीं अब पुष्पम प्रिया ने कहा कि जो बिहार के राज्यपाल हैं फागू चौहान, वो उनसे मिलने जा रही थी। इस दौरान जो कोतवाली पुलिस है उन्हें जबरन हिरासत में ले लिया और उन्हें 5 घंटे तक जेल में रहना पड़ा, जिसके बाद लोगों को पता चला तो वहाँ जो भीड़ है वो उमड़ पड़ी और लोगों ने नारे लगाने लगे और पुष्पम प्रिया को छोड़ने की बात कहने लगे। उस दौरान फिर पुष्पम प्रिया चौधरी
क्या लगता है कि जो नीतीश सरकार के खिलाफ जाना महंगा पड़ रहा है, क्योंकि जिस तरह से देखा जाए, जैसे कहा जा रहा है तेजस्वी ने भी आज जनरल डायर की उपाधि दे दी नीतीश जी को कि वहाँ पे जो मुंगेर वाला हादसा हुआ है वहाँ पे पुलिस की तरफ से काफ़ी ज़्यादा बल प्रयोग किया गया है गलत तरीके से, तो क्या लगता है कि नीतीश सरकार में इस तरह से ज़्यादा सख्ती बढ़ती जा रही है?
जी, कहीं ना कहीं ऐसा तो लग रहा है कि जिस तरीके से nitish kumar के खिलाफ पुष्पम प्रिया चौधरी गई हैं तो उन्हें कोतवाली पुलिस ने हिरासत में ले लिया और लगातार 5 घंटों तक उन्हें हिरासत में लिया गया। उसके बाद पुष्पम प्रिया चौधरी ने ट्वीट कर उन पर निशाना साधा और कहा कि मैं ये दिन याद रखूंगी और मैं वापस आ रही हूँ, भगवान आपका भला करे। इस तरीके का उन्होंने, उन्होंने ट्वीट किया, nitish kumar पर हमला बोलते हुए जिस तरीके से टैग किया, तो कहीं ना कहीं ये साफ हो रहा है कि nitish kumar के खिलाफ जाना शायद उनको महंगा पड़ा है।
जी बिल्कुल
इस तरीके की बातें निकल कर सामने आ रही है।
जी बिल्कुल, लेकिन पुष्पम प्रिया चौधरी भी पीछे नहीं रही। पुष्पम प्रिया चौधरी ने भी nitish kumar को को लेकर जो ट्वीट किया है उसको लेकर उन्होंने एक तगड़ा निशाना साधा है। आगे की अपडेट के लिए, कोरोना की अपडेट के लिए हम चलते हैं हमारे सहयोगी आमिर के पास। जी आमिर, बताएं आज की जो कोरोना का क्या अपडेट है?
जी मनु जी शुक्रिया। जहाँ तक कोरोना के अपडेट की अभी हम बात करें तो लोगों के जहन से, लोगों के दिलों से कोरोना का डर खौफ बिल्कुल ख़त्म हो गया है। लॉकडाउन की वजह से लोग सोचते थे कि लॉकडाउन है तो कोरोना है, अब लॉकडाउन ख़त्म तो कोरोना ख़त्म, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। कोरोना का केस अभी डे बाय डे, दिन पे दिन काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। अगर आंकड़ों की अगर हम बात करें तो अभी इंडिया में एक्टिव केस उन्नासी लाख समथिंग पहुंच चुका है, यानी कि अस्सी लाख तक केस पहुंच चुके हैं। और बिहार की बात करें तो दो लाख तेरह हज़ार तीन सौ तिरासी केस सिर्फ बिहार में है। और बिहार में कुछ शहर ऐसे हैं जहाँ पे कोरोना के केस बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं, जैसे कि पटना, भागलपुर और क्या बोलते हैं मुजफ्फरपुर। ये तीन जगह ऐसे हैं जहाँ पे कोरोना के केस सबसे ज़्यादा हाइक पे हैं, सबसे ज़्यादा कोरोना केस एक्टिव केस यहीं पर है। और डेथ भी सबसे ज़्यादा कोरोना की वजह से पटना में हुई है और मुजफ्फरपुर और भागलपुर। बाकी उसके बाद नालंदा, पूर्णिया, ये सब इस सिटी हैं जहाँ पे कोरोना के केसेस अभी चल रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा टॉप पे अभी ये तीन शहर है जो कोरोना में सबसे ज़्यादा टॉप पे चल रहे हैं बिहार में। शुक्रिया।
तो देखा आपने, देखने वाली बात यह है इस वक्त कि कोरोना के इस काल में एक तरफ चुनाव भी हो रहा है और नेता लोग लगातार ताबड़तोड़ जनसभाएं कर रहे हैं। तो अब कोरोना का जो रफ्तार जो अब धीमा हो चुका था वो अब उसका ग्राफ कितना आगे बढ़ेगा ये देखने वाली बात होगी। साथ ही दूसरे चरण का जो मतदान है वो तीन नवंबर को होने वाला है, तो उसको लेकर क्या कुछ आगे अपडेट आएगा वो भी हम आपको देते रहेंगे। फिलहाल बने रहिए Nation News के साथ। नमस्कार।